Hello and welcome, this is Anupam Sharma. आज हम इस वीडियो में शेयर करेंगे इंफॉर्मेशन First Term Examination के क्लास 9 के सिलेबस के बारे में। हर घर पाठशाला के थ्रू पढ़ाए गए अब तक के सारे ही टॉपिक्स इस एग्जाम में कवर होंगे। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को देखते हुए एचपी बोर्ड ने स्टूडेंट्स को राहत देने के लिए 30% सिलेबस को सभी सब्जेक्ट्स में से डिलीट कर दिया है। वो अब ना तो इस एग्ज़ाम का पार्ट होंगे और ना ही फाइनल एग्ज़ाम का पार्ट होंगे। ताकि किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी टीचर को कोई कंफ्यूजन ना रहे, मैंने इस डिलीटेड सिलेबस को भी इस वीडियो का पार्ट बनाया है। आपको इस वीडियो में First Term Exam की प्रेपरेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स मिलेंगे, लेकिन सिलेबस को नोट डाउन करने के बाद अपने स्कूल के प्रिंसिपल और सब्जेक्ट टीचर्स से कंसल्ट करना ना भूलें। मैं अपने पिछले वीडियो में ऑलरेडी आपके साथ 9th, 10th, 11th and 12th की डेट शीट शेयर कर चुकी हूँ और बता चुकी हूँ कि एग्ज़ाम कैसे होंगे। एग्ज़ाम के लिए मिलेंगे आपको 2 घंटे और सभी पेपर होंगे 50-50 नंबर के। तो जल्दी से करते हैं सिलेबस नोट डाउन, क्योंकि ये है हमारी रिवीजन का टाइम। चलिए नोट डाउन करते हैं इंग्लिश का syllabus for First Term Exam. Beehive book के प्रोज सेक्शन में से आएंगे first 4 lessons. First the fun day had, second the sound of music, third the little girl and fourth a truly beautiful mind. Poetry section में होंगी 3 poems. First one is the road not taken, poem 2 wind and poem 3 rain on the roof. Supplementary reader moments में से First Term Exam का पार्ट होंगे lesson 1 the lost child, 2 the adventures of Toto, 3 Ishwaran the story teller. Dear students, grammar section के लिए आप रेफर करें 9th के फाइनल ईयर के सैम्पल पेपर्स, उसी के बेस पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एग्जाम में। जो आपने रिवीजन करने हैं टॉपिक्स वो हैं direct and indirect speech, active and passive voice, modals, prepositions, sentence connectors, tenses, parts of speech and letters. Now note down syllabus of science for class 9. Science में हर घर पाठशाला में आपको पढ़ाए गए हैं लेसन 1 टू 7 और फिर 13, 14th and 15th lesson. आप ये लेसन्स देख सकते हैं। फर्स्ट है हमारे आसपास के पदार्थ, सेकंड क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, थर्ड परमाणु एवं अणु, फोर्थ, परमाणु की संरचना। फिफ्थ, जीवन की मौलिक इकाई। सिक्स्थ, ऊतक। सेवन, जीवों में विविधता। लेसन थर्टीन, हम बीमार क्यों होते हैं। फोर्टीन, प्राकृतिक संपदा। एंड फिफ्टींथ, खाद्य संसाधनों में सुधार। डियर स्टूडेंट्स, इन लेसन्स में से बोर्ड ने कुछ पार्ट्स डिलीट कर दिए हैं और उनकी इंफॉर्मेशन प्रिपेयर की है नलिनी मैम ने गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल रक्कर से। स्टूडेंट्स नोट करें, चैप्टर वन से सब टॉपिक 1.1 टू 1.4 डिलीट हो चुके हैं। चैप्टर टू में से सब टॉपिक 2.3 डिलीट हो चुका है। चैप्टर सिक्स में से सब टॉपिक 6.2 नहीं आएगा। चैप्टर 14 में से सब टॉपिक 14.1, 14.2, 14.3, 14.4 ये सभी भी एग्जाम में नहीं आएंगे। चैप्टर 15 में से सब टॉपिक 15.1 डिलीट हो चुका है। चैप्टर 8 जितना करवाया है हर घर पाठशाला में उतना ही पार्ट आएगा। And chapter 3, 4, 5, 7 and 13 full आएंगे, पूरे के पूरे चैप्टर्स आएंगे, कुछ भी डिलीटेड नहीं है। आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे इसके लिए आपकी स्क्रीन पर है बोर्ड द्वारा डिलीट किया गया सिलेबस। आप स्क्रीन को पॉज करके इस सिलेबस को नोट कर सकते हैं।
क्लास नाइन के लिए मैथ्स का सिलेबस है।
First unit number system, second polynomials, third coordinate geometry, four linear equation in two variables, five introduction of Euclid's geometry, six lines and angles, seven triangles and eight quadrilaterals. Hindi medium वाले स्टूडेंट्स के लिए यूनिट्स के नेम्स हिंदी में भी दिए गए हैं ताकि उन्हें कोई इनकन्वीनियंस ना हो। स्टूडेंट्स की कन्वीनियंस के लिए दीपक कुमार सर ने प्रिपेयर किया है मार्क डिस्ट्रीब्यूशन। फर्स्ट यूनिट आएगा सिक्स मार्क्स का, second eleven, third unit six marks, fourth unit six marks, fifth unit नहीं आएगा, सिक्स्थ यूनिट नाइन मार्क्स का, सेवन्थ यूनिट सिक्स मार्क्स का एंड एट्थ यूनिट सिक्स मार्क्स का। स्टूडेंट प्लीज़ इस वीडियो को पॉज करें और देखें कितने क्वेश्चंस कितने मार्क्स के आ रहे हैं।
Let's know the syllabus of social science. Social science में सबसे पहले हिस्ट्री यानी इतिहास, इसमें आ रहे हैं first two lessons, the French Revolution, फ्रांसीसी क्रांति, and second is socialism in Europe and the Russian Revolution, Europe में समाजवाद और रूसी क्रांति। इन दोनों लेसन्स की रिवीजन करते टाइम ध्यान रखें कि बोर्ड ने लेसन वन में से डिलीट कर दिए हैं pages 14 to 17 and lesson 2 से डिलीट किए हैं pages 36 to 39 and pages 40 to 45।
ज्योग्राफी यानी भूगोल में से करवाए हैं लेसन सिक्स, लेकिन lesson five and six HP board ने डिलीट कर दिए हैं, इसलिए वो अब एग्जाम का पार्ट नहीं होंगे। लेसन वन है India size and location, lesson two है physical features of India, lesson three है ड्रेनेज एंड लेसन फोर है क्लाइमेट। नागरिक शास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस में जो लेसन्स करवाए हैं उनमें से लेसन फाइव अब सिलेबस का पार्ट नहीं है, बोर्ड ने उसे डिलीट कर दिया है। ये लेसन है संस्थाओं का कामकाज, ये अब लर्न नहीं करना है। नागरिक शास्त्र के लेसन जो इस असेसमेंट का पार्ट होंगे वो हैं लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों, संविधान का निर्माण, चुनावी राजनीति और लोकतांत्रिक अधिकार। अब देखते हैं अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स का सिलेबस। लेसन वन पालमपुर एक गांव की कहानी, लेसन टू संसाधन के रूप में लोक, लेसन थ्री निर्धनता एक चुनौती, ये इस असेसमेंट का पार्ट होंगे, लेकिन लेसन फोर भारत में खाद्य सुरक्षा वो सिलेबस से कट चुका है। स्टूडेंट्स, आपकी हेल्प के लिए आपकी स्क्रीन पर हैं बोर्ड द्वारा डिलीटेड हिस्ट्री के टॉपिक्स। स्क्रीन को पॉज करके इन सभी टॉपिक्स को नोट डाउन कर लें ताकि आपको फ्यूचर में कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब नोट डाउन करते हैं हिंदी का पाठ्यक्रम। हिंदी में से पुस्तक क्षितिज में से गद्य खंड में से आएंगे दो पाठ, पाठ एक और पाठ तीन। पाठ एक है दो बैलों की कथा, पाठ तीन है उपभोक्तावाद की संस्कृति। पुस्तक क्षितिज में से काव्य खंड में से आएंगे कविता नौ, कबीर, ग्यारह, रसखान, बारह, माखनलाल चतुर्वेदी और तेरह, सुमित्रा नंदन पंत। पुस्तक कृतिका में से आएंगे दो पाठ, पाठ एक इस जल प्रलय में, पाठ दो मेरे संग की औरतें। व्याकरण में आएंगे वो सभी टॉपिक्स जो हर घर पाठशाला में पढ़ाए गए हैं। वर्ण व्यवस्था, शब्द विचार, पद व्यवस्था, संज्ञा, संधि, इन सभी टॉपिक्स की रिवीजन करें। आपकी कन्वीनियंस के लिए हमारे पास है हिंदी की मार्क डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें आप देख सकते हैं कि प्रश्न सात तक सभी प्रश्न छः मार्क्स के हैं। आप वीडियो पॉज करें और ध्यान से देखें, आपको पता चल जाएगा आपने किस प्रकार से तैयारी करनी है, कौन से छोटे प्रश्न लिखने हैं शॉर्ट आंसर और कौन से लॉन्ग आंसर लिखने हैं। प्रश्न आठ व्याकरण पर आधारित है, इसको भी ध्यान से नोट कर लें। आपकी कन्वीनियंस के लिए आपकी स्क्रीन पर हैं वो टॉपिक्स जो कि आपके एग्जाम का पार्ट नहीं होंगे, ना ही फर्स्ट असेसमेंट का पार्ट होंगे और ना ही फाइनल एग्जाम का पार्ट होंगे।
आप नोट डाउन करें First Term Exam के लिए संस्कृत का सिलेबस। आपकी कन्वीनियंस के लिए ये सिलेबस कंपाइल किया है government senior secondary school Rakkar से अजय सर ने और government senior secondary school राख से संजीव सर ने। संस्कृत की पाठ्य पुस्तिका शेमुषी में से आ रहे हैं पहले तीन पाठ। पहला है भारतीय वसंत गीति, दूसरा स्वर्ण काकः और तीसरा सोमप्रभम। संस्कृत के व्याकरण में वो सारी चीज़ें जो हर घर पाठशाला के माध्यम से पढ़ाई गई हैं वही आएंगी, उसके अतिरिक्त और कुछ नहीं आएगा। सभी प्रकार की संधि, सभी प्रकार के प्रत्यय जो हमने हर घर पाठशाला के माध्यम से पढ़े हैं उन्हीं की दोहराई करें, उच्चारण स्थान का अध्ययन करें और तीन निबंध जो कि आपको पढ़ाए गए हैं, मम प्रियम मित्रम, दिवाली, हिमाचल प्रदेश, दो प्रार्थना पत्र, रुग्णावकाशाय प्रार्थना पत्रम और निःशुल्कताम प्राप्तुम प्रार्थना पत्रम, और साथ ही अपठित अवबोधनम तो हर एक प्रश्न पत्र का हिस्सा होता ही है।
Now please note down syllabus of computer science for class 9. ये कंपाइल किया है mister Vikas Mahajan, computer teacher, government senior secondary school Rakkar ने। सो, इसमें आ रहे हैं टू यूनिट्स। फर्स्ट यूनिट है डिजिटल लिटरेसी और इसमें जो टॉपिक्स कवर हो रहे हैं वो है definition of computer, characteristics of computer, various inputs and output devices, defining RAM and ROM, secondary memory. Unit 2 is operating system. इसमें जो टॉपिक्स कवर किए हैं वो हैं introduction to M S Windows, concept of operating system, how to work with M S Paint, use of recycle bin, starting Windows etcetera. Now I hope कि पेरेंट्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स के क्लास 9 के सिलेबस के रिगार्डिंग जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। और अगर कुछ और डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। पिछली वीडियो में मैं 9, 10th, 11th and 12th का डेट शीट शेयर कर चुकी हूँ, उसके लिए सब्सक्राइब करें इस चैनल को। साथ ही साथ 10th का सिलेबस भी शेयर किया जा चुका है। प्लस वन एंड प्लस टू के सिलेबस की वीडियो बहुत जल्दी शेयर की जाएगी। सभी स्टूडेंट्स के बेनिफिट के लिए इस वीडियो को शेयर करें।